नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel Vedanshi technical classes में। दोस्तों आज का वीडियो उन सभी ITI स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिनके ITI में अभी तक बेक चल रहा है। दोस्तों अभी कुछ दिनों पहले DGT की तरफ से एक नोटिस जारी हुआ था और उसमें बताया गया था कि ऐसे स्टूडेंट्स जिनका एडमिशन सेशन 2018 से 20 या फिर 19 से 21 है, तो ऐसे स्टूडेंट्स के यदि किसी सब्जेक्ट में ITI फर्स्ट ईयर में सप्लीमेंट्री चल रहा है, यानी कि किसी सब्जेक्ट में बेक चल रहा है, तो इन स्टूडेंट्स को जो है प्रमोट किया गया था। हालांकि दोस्तों इनके साथ ही जो है 2020 से जो 22 वाला एडमिशन सेशन था उसके भी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को प्रमोट किया गया था। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि अभी DGT ने जो है अभी DGT ने जो है ऐसे स्टूडेंट्स जो 18 से 20 या फिर 19 से 21 एडमिशन सेशन वाले हैं और यदि किसी सब्जेक्ट में सप्लीमेंट्री था तो उसमें पहले तो DGT ने यहाँ पे बताया कि who are awaiting their supplementary examination to be held, hence this trainee would also be declared pass. पहले तो DGT ने ऐसा कहा था कि इन स्टूडेंट्स को जो है पास डिक्लेयर किया जाएगा, यानी कि इनको प्रमोट किया जाएगा। लेकिन अभी जो है दोस्तों DGT ने जो है इन स्टूडेंट्स का जो बेक एग्ज़ाम था उसके एडमिट कार्ड जारी करना स्टार्ट कर दिया है। यानी कि दोस्तों ऐसे स्टूडेंट्स जिनका एडमिशन सेशन 18 से 20 या 19 से 21 है और फर्स्ट ईयर में किसी के बेक है, किसी सब्जेक्ट में सप्लीमेंट्री है, तो इनको पास नहीं किया गया है। दोस्तों इसका एडमिट कार्ड जो है अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। ऐसा स्टूडेंट्स जो फर्स्ट ईयर में है जिसका एडमिशन सेशन 2019 से 21 है उसका एडमिट कार्ड जो है DGT ने जारी कर दिया है। यानी कि इन स्टूडेंट्स को जो है एग्ज़ाम देना होगा फर्स्ट ईयर में, ये जो है पास नहीं है, फर्स्ट ईयर में इनको प्रमोट नहीं किया गया है। हालांकि दोस्तों एक बार फिर से मैं बताना चाहूँगा कि जो 20 से 22 एडमिशन सेशन वाले स्टूडेंट्स हैं उनको ज़रूर फर्स्ट ईयर में अभी तक जो है प्रमोट किया गया है, वो कंफर्म है। लेकिन 19 से 21 और 18 से 20 जो सेशन वाले स्टूडेंट्स हैं उनको फर्स्ट ईयर में प्रमोट नहीं किया है अभी तक भी। पहले DGT ने नोटिस हालांकि जारी किया गया था, लेकिन अब DGT वाले जो है ITI स्टूडेंट्स को धोखा दे रहे हैं और यहाँ पे जो है प्रवेश पत्र जारी कर रहे हैं। दोस्तों अभी मैं आप लोगों को जो है प्रवेश पत्र दिखाने वाला हूँ और यह है दोस्तों वो प्रवेश पत्र जो सप्लीमेंट्री, यहाँ पे देखिए मेन और सप्लीमेंट्री लिखा हुआ है, एस का मतलब है सप्लीमेंट्री, और ये फर्स्ट ईयर का ही स्टूडेंट है और इसका एडमिशन सेशन जो है दोस्तों 2019 से 21 है, 2019 से 21, 2019 से 21, यहाँ पे देख पा रहे हो एडमिटेड इन अगस्त उन्नीस, उन्नीस में जो है इसने एडमिशन लिया था, इस स्टूडेंट ने उन्नीस में एडमिशन लिया था। इसके जो है इन तीनों सब्जेक्ट में बेक है और इसका जो बेक एग्ज़ाम है वो कौन सा दो फरवरी को जो है लगने वाला है। तो इसका जो फर्स्ट ईयर में सप्लीमेंट्री था उसका बेक एग्ज़ाम जो है वो DGT वाले अब ले रहे हैं और टाइम भी देखिए यहाँ पे दिया हुआ है शाम को चार बजे से सात बजे तक, शाम को चार बजे से सात बजे तक एग्जामिनेशन सेंटर भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो इस तरीके से जो है दोस्तों फर्स्ट ईयर के सप्लीमेंट्री जो स्टूडेंट्स है 2019 से 21 वाले, उनका फर्स्ट ईयर का सप्लीमेंट्री एग्जाम जो है DGT वाले ले रहे हैं, उनको प्रमोट नहीं किया गया है दोस्तों। ये बहुत ही बड़ी एक असमंजस की स्थिति जो है, कन्फ्यूजन वाली स्थिति जो है DGT वालों ने यहाँ स्टूडेंट्स के सामने ला के रख दी है। अतः मैं सभी स्टूडेंट्स से यही कहना चाहूँगा कि आप लोग जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक फैलाने की कोशिश करें, ज़्यादा से ज़्यादा ITI स्टूडेंट्स तक पहुंचाने की कोशिश करें, ताकि उनको भी पता चले कि उनके भी यदि किसी सब्जेक्ट में सप्लीमेंट्री है और उनको इस वहम में ये वहम है कि उनको प्रमोट किया गया है, तो उनको यह कंफर्म हो सके कि उनको जो है प्रमोट नहीं किया गया है और उनको सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम जो है देने पड़ेंगे। तो ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी से रिलेटेड और कोई अपडेट होगी दोस्तों तो इसी यूट्यूब चैनल पे जो है मैं आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। अतः आप लोग जुड़े रहिए हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ, इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी अपडेट हम लेकर आए उसका तुरंत नोटिफिकेशन आप लोगों तक जो है पहुंच सके। ठीक है दोस्तों, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।